हेलो दोस्तों मैं विकास आप सभी का हमारे चैनल में स्वागत है आज का टीवी है सेंस्वी का अल्ट्रा स्लिम टीवी इसमें रैंबो और नीचे से फ्लिप इमेज दिख रहा है यह वाडिकल सेक्षन का प्रावलम होता है तो आएए देखते हैं कहां से प्रावलम है विल्कम टू माई चैनल प्रेम इलेक्ट्रानिक्स सब्सक्राइब और प्रेस बेल आइकॉन मैंने इसकी स्कुप को खोल लखा है ताकि बीडियो लंबी ना बने इसके सारे वार्स को पहले रिमूप कर लेंगे डिस्कनेट कर लेते हैं अएक उसके बाद देखते हैं फाल कहां से है यह प्रावलम ज्यादतर वाटकल सेक्शन का ही होता है वाटकल पे पर अब बोल्टेज ठेक तरीके से नहीं पहुचता या लो बोल्टेज पहुचता है तो ऐसा प्रावलम देखने को मिलता है तो दोस्तों हम हम पावर देते हैं इसमें मीटर की 200 रेंज पर रखते हैं और मीटर का ब्लैक नॉब तीवी के ग्राउंड में कनेक्ट कर देते हैं कि यह देख रहे हमारा 63 वोल्ट बन रहा है क्योंकि वीडियो काउन सेंस्वी और आकाई में भी ऐसा रहता है कि जब इस्टेंडबाइ करेंगे तभी उसका वंटेन पूरी तरह से बनता है तो देख रहे हैं आप वाटकल प्लस 17 वोल्ट और वाटकल पर जाने वाले 17 वोल्ट माइनस जो कि यहां पर माइनस 7 वोल्ट दिख रहा है तो प्रॉल्म यहीं से हो सकता है वाटकल के दूसरे नमबर पर 18 वोल्ट और च्छटे नमबर पर भी 18 प्लस है और चौथे नमबर पर माइनस 17 वोल्ट होना चाहिए वहां पर 7 वोल्ट पहुंच रहे हैं तो मारा यह बोल्ट ठीक नहीं बन दा है इसी के लिए आप फ्राव्म हो सकती है तो और सबसे पहले? इसमें डायबोड लगाके देख लेते हैं कि डायबोड़ इसका लँड Constitution नहीं हो चुका है क्यूंकि इसके लोड रहता है बेदाइन वल्य काफी जादा लेता है तो हो एस्टैन्वाइ करते हैं और बालस को देखते हैं तो आप देख सकते हैं यह डाइबोड लगाने के बाद भी माइनस शिक्स बॉल्ट बन रहा है और फ्रीगर भी वैसा ही दिख रहा है यानि कि इसका जो डाइबोड लगा हुआ है वो के कंडिशन पे है तो यह डाइबोड हमनिकाल लेते हैं और कभी-कभी इसका गैपस्यीठर भी वalyve erg रहता अंदर से बाहर से नहीं दिखता है तो हम उसको भी चेंज करिके देख लेते हैं कि कहीं वहीं से- वहीं से प्रॉल्म तो नहीं है तो डिसोल्ड वायर की मदद से हम इसको डिसोल्ड कर लेते हैं यह ने डिसोल्ड कर लिया है कैप्सिटर को कि इसमें 25 पोल्ड चार सु सब्सक्राइब का लगा हुआ है कि आपको दिखाना चाहते हैं कि यह क्लियर नहीं ले रहा है कि यह देखिए 25 पोल्ड चार सु सत्र शक्तर यू एफ तो हम इसमें 35 पोल्ड चार सु सत्र यू यू यप का भी लगा सकते हैं मेरे पास 25 पोल्ड का नहीं था तो मैं 35 पोल्ड का ही डाल दे रहा हूं कि इसका कि जो माइनस पाइंट रहता है वह डाइवोड साइड पे रहता है और जो प्लस वाला पास्ट्यू रहता है वह ग्राउंड पे सोल्ड होता है इस बात का ध्यान लगना चाहिए क्योंकि उल्टा लगाने से भी वह उत्तरन्त ही ब्रश्ट हो जाएगा कि हम आपको जूम करके दिखा दे रहे हैं कि है कि इसको अच्छे से सोल्ड कर दिया है तो अब हम इसको फिर से शिख कर लेते हैं यह भी स्टेंडबाइ रून पर नहीं है यह स्टेंडबाइ किये हैं तो आप देख सकते हैं इसमें माइनस 4.7 बॉल्ट भी बन रहा है तो यानि कैप्सिटर भी हमारा ओके था और इसका फिगर भी वैसा ही है तो इसका रेश्ट्रेंस विकाल के देखते हैं यह हमारा प्लस 17 बॉल्ट तोठी बन दाया है माइनस प्लस 17 बंदाया है इसके रेश्ट्रेंस का वैलू हाई हो जाता है तो भी ऐसा प्रॉलम दिखने को मिलता है इसको डिसोल की मिलसी निकाल निकाल लेते हैं तो आप इसको डिसोल दो चुका है यह जीरो पाइंट वन ओंस का अशेश्टेंस है आपको मालूम होगा कलर कोड ब्राउन ब्लैक सिल्वर ब्राउन इसका कलर कोड है तो उसके स्थान पे मेरे पास तो उस रेश्टेंस यह देख सकते हैं आप 45 हम्स का हाई वैलू दिख रहा है तो इसके स्थान पे हम दूसरा उसी टाइप का वीडियो किट से निकाल के लगाते हैं इसमें वान पॉइंट टू ओम्स का अजरेश्टेंस लगा हुआ था कि यह आप क्रोंग चिप करके दिखाता है अधिए यह वान-फ़ाइब दिख रहा है तो अब हम इसको लगा देखते हैं ओ ओ और माइनस बोल्ट ना बनने से भी इसमें रैन्बो दिखता है पूरा डिस्प्ले रैन्बो कलर का हो जाता है कि ऐसे में आप माइनस फूल कोई ट्रैक करेंगे तो उसका फाल्ट कि आपको जरूल मिल जाएगा तो आप देख सकते हैं यह माइनस सत्रह फूल हमारा की हो गया है कि यानि कि हमारा अधरिश्टेंस ही हाई भाई लू का हो गया था जिससे लो बोल्टेज बन रहा था तो हम आपको वीडियो भी दिखा दे रहे हैं यह देखिए हमारा फॉली स्क्रीव कि इमेज बन रहा है कि अब हम आपको वीडियो भी चला के दिखा देते हैं कि ऐसे ही आसान ट्रिक के लिए लाइक करें कमेंट करें शेयर करें और साथ में सब्सक्राइब करना ना बोलें कि इसमें कलर गिर गया है पेंट डिस्पले पे इसलिए वाइड कर लाइन की तरह दिख रहा है बाकी और इसमें कोई प्रावलम नहीं है आप देख सकते हैं ठैंक्यू दोस्तों